जय माता दी दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ guru Purnima के बारे में। साल भर की जितनी भी पूर्णिमा आती है उन सब में सबसे उत्तम और सबसे फलदायी जो पूर्णिमा मानी जाती है वो मानी जाती है Guru Purnima. कहा जाता है कि इस दिन की गई पूजा पाठ से या दिए गए दान से बहुत जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। अब Guru Purnima क्यों मनाई जाती है, किन मंत्रों का जाप पूजा करते समय करना चाहिए और इसके साथ ही कौन से ऐसे खास उपाय हैं जिन्हें Guru Purnima के दिन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे नियम भी हैं जिनका पालन आपको Guru Purnima के दिन जरूर करना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस साल की जो पूर्णिमा है जिसे Guru Purnima कहा जाता है, जो कि आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष में पड़ती है, इसे व्यास पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि किस दिन व्रत रखा जाएगा, दान पुण्य किस दिन करना है, ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनका दान पूर्णिमा के दिन जरूर करना चाहिए। तो आइए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं पूर्णिमा की तिथि के बारे में और शुभ मुहूर्त के बारे में। दोस्तों साल 2021 की जो Guru Purnima है, जिसे व्यास पूर्णिमा भी कहा जाता है, 24 जुलाई शनिवार के दिन है। ऐसे में 23 जुलाई शुक्रवार के दिन पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा और 24 तारीख को आप दान दे सकते हैं या जो भी सेवा आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। पूर्णिमा की तिथि प्रारंभ हो रही है 23 जुलाई शुक्रवार को दस बजकर पैंतालीस मिनट से और इसके साथ ही 24 जुलाई की सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर पूर्णिमा की ये तिथि समाप्त हो जाएगी। अब मैं आपको सूर्योदय और चंद्रोदय की टाइमिंग भी बता देती हूँ। 23 जुलाई शुक्रवार के दिन सूर्योदय का समय रहने वाला है सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट। इसके साथ ही सूर्यास्त का समय होगा शाम सात बजकर नौ मिनट पर। 23 जुलाई शुक्रवार के दिन चंद्रमा के उदय होने का समय रहेगा शाम छह बजकर इक्यावन मिनट पर। 24 जुलाई शनिवार के दिन सूर्योदय का समय रहने वाला है सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट पर। सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर आठ मिनट पर। इसके अलावा 24 जुलाई शनिवार के दिन चंद्रोदय का समय रहेगा शाम सात बजकर छियालीस मिनट पर। अब पहले बात कर लेते हैं कि पूर्णिमा के दिन ऐसे कौन से खास काम हैं जो जरूर करने चाहिए। सबसे पहले तो दोस्तों संभव हो तो पूर्णिमा के दिन, चाहे आप एक दिन पहले या अगले दिन, जब भी आपके लिए संभव हो, किसी पवित्र नदी में स्नान करें, नहीं तो घर में ही गंगा जल मिलाकर स्नान कर लीजिए। इसके अलावा पूर्णिमा के दिन सफेद रंग की वस्तुओं का, चाहे वो खाने पीने की हो या ओढ़ने पहनने की हो, उनका दान करना चाहिए। इसके अलावा आप जो भी दान करते हैं दान करते समय अपने पितरों के नाम से भी कुछ ना कुछ दान जरूर करें। इसके साथ ही पूर्णिमा के दिन कुछ खास पूजा होती है, जैसे कि पूर्णिमा का दिन भगवान विष्णु को समर्पित होता है, क्योंकि इस दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। और इसके अलावा पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए, सूर्य देवता की पूजा करनी चाहिए और शाम के समय सबसे विशेष पूजा होती है, वो होती है चंद्र देवता की पूजा। पूर्णिमा के दिन सुबह के समय अगर आप व्रत करना चाह रहे हैं या फिर आप दान देना चाहते हैं तो आप उसका भी संकल्प जरूर लें। इसके साथ ही सूर्य देवता को मीठा जल अर्पित करें। शाम के समय चंद्र देवता को कच्चा दूध मिलाकर जल, रोली, अक्षत, कुमकुम, पुष्प मिलाकर अर्घ देना चाहिए। इसके अलावा शाम के समय चंद्र उदय होने के बाद आप चंद्रमा की रोशनी में जितनी देर तक भी आपके लिए संभव हो उतनी देर चंद्रमा की रोशनी को आपको देखना चाहिए। ऐसा करने से एक तो आंखों की रोशनी बढ़ती है और दूसरा अगर आंखों से संबंधित कोई बीमारी है तो उसमें भी कमी आती है। पूर्णिमा के दिन कोशिश कीजिए कि सफेद या फिर पीले रंग के वस्त्र पहनकर पूजा करनी चाहिए। आज के दिन आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जल छिड़कें, घी का दिया जलाएं और घर के मुख्य द्वार पर आज के दिन आम या फिर अशोक के पत्तों का सात, ग्यारह या इक्कीस जितने भी पत्ते आप लगा सकते हैं उतने पत्तों का एक तोरण अपने मुख्य द्वार पर जरूर बांधिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी और इसके अलावा जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं उनका कोई भी दुष्प्रभाव आपके घर में या आपके घर के सदस्यों पर नहीं हो सकेगा। दोस्तों, Guru Purnima के दिन गुरुओं की भी पूजा करनी चाहिए। जिन्हें भी आप अपना गुरु मानते हैं या ऐसी कोई भी चीज जिनसे आप ज्ञान प्राप्त करते हैं उनकी पूजा जरूर करें। अपने गुरुओं को कुछ ना कुछ उपहार में जरूर दें और उनका आशीर्वाद लें। इसके साथ ही इसके अलावा Guru Purnima के दिन वेद व्यास जी की भी पूजा की जाती है। कहा जाता है कि वेद व्यास जी को विश्व का प्रथम गुरु माना जाता है। वेद व्यास जी ने ही महाभारत लिखी थी, उन्होंने ही अट्ठारह पुराणों की रचना की थी। अगर आपके पास वेद व्यास जी की कोई पिक्चर नहीं है तो आप मानसिक पूजा भी कर सकते हैं। मन ही मन उनका ध्यान कीजिए। अगर कोई धार्मिक पुस्तक आपके पास है तो आज के दिन आप उसकी भी पूजा करें। इसके साथ ही Guru Purnima के दिन धार्मिक पुस्तकों का भी दान किया जाता है, बहुत शुभ माना जाता है। अब बात करते हैं कुछ विशेष उपायों की। सबसे पहले तो दोस्तों, पूर्णिमा का व्रत उन लोगों को खासकर जरूर रखना चाहिए या पूजा जरूर करनी चाहिए ऐसे लोग जिनकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई भी चंद्र दोष है। चंद्र दोष होने से क्या होता है कि ऐसे व्यक्तियों में पेशेंस नहीं होता है, बात बात पे आपा खो देते हैं, बहुत जल्दी क्रोध आता है, या फिर ऐसे लोग हर काम बहुत जल्दबाजी में करना पसंद करते हैं।
बहुत जल्दी डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा ऐसे लोगों के मान सम्मान में भी कमी रहती है। तो ऐसे लोगों को आज के दिन चंद्र देवता की पूजा करनी चाहिए। संभव हो तो व्रत रखना चाहिए। चंद्र देवता की पूजा करते समय आपको आज के दिन कुछ खास मंत्र हैं जिनमें से किसी भी एक का जाप जरूर करना चाहिए। इन मंत्रों का जाप आपको अर्घ देते समय करना है या अर्घ देने के बाद भी आप कर सकते हैं। और उसके बाद अपनी ही जगह पर खड़े होकर आपको चंद्र देवता की कम से कम तीन बार परिक्रमा जरूर करनी चाहिए। चंद्र देवता का जो नाम मंत्र है वो है ओम सोम सोमाय नमः। इसके अलावा गायत्री मंत्र का जाप भी बहुत शुभ होता है। चंद्र देवता का गायत्री मंत्र है ओम भूर्भुवः स्वः अमृतांगाय विद्महे कलारूपाय धीमहि तन्नो सोमो प्रचोदयात्। इन मंत्रों के अलावा कुछ और मंत्र हैं जिनमें से किसी एक का भी आप जाप कर सकते हैं। ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः या ओम श्रीं श्रीं चंद्रमसे नमः या फिर ओम श्रांग श्रीं श्रों सह चंद्रमसे नमः। दोस्तों, ये तो हुई मंत्रों की बात। अब बात करते हैं कि चंद्र देवता की पूजा और किन लोगों को करनी चाहिए। ऐसे पति पत्नी जिनके बीच में अक्सर लड़ाई झगड़े क्लेश बना रहता हो या फिर पारस्परिक संबंध अच्छे नहीं होते हो, तो ऐसे में कोशिश कीजिए कि पति पत्नी दोनों को ही मिलकर पूर्णिमा के दिन चंद्र देवता की पूजा करनी चाहिए, चंद्रमा के दर्शन करने चाहिए। और नहीं तो पति या पत्नी में से कोई एक भी आज के दिन चंद्र देवता की पूजा इन मंत्रों के साथ कर सकता है। इसका बहुत अच्छा प्रभाव आपके जीवन में आपको देखने के लिए मिलेगा। इस बार की पूर्णिमा शनिवार के दिन पड़ रही है। ऐसे में आप शनिवार के दिन शनि देवता की पूजा करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसे लोग जिनके जीवन में दुख बहुत ज्यादा रहते हों, हमेशा ऐसे लोग परेशान रहते हों, तो उन्हें आज के दिन शनि देवता को अपना गुरु मानकर आज के दिन शनि देवता की पूजा जरूर करनी चाहिए। सरसों के तेल का एक दिया आज के दिन सुबह या शाम के समय किसी भी समय जब भी आपके लिए संभव हो तो आप शनि देवता के मंदिर में जरूर चढ़ाएं। लोहे की एक कील, काला कपड़ा, इसके साथ ही थोड़े से काले उड़द रखकर आप शनि देवता को अर्पित कर दीजिए। शनि देवता के मंत्र के साथ थोड़ी देर वहां पर रहकर आप पूजा जरूर करें। शनि देवता की पूजा करने का मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनि नमः। इस तरह आप आज के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा जरूर करें। पीपल के वृक्ष में आप मीठा जल अर्पित करें, कोई भी फल मिठाई आज के दिन पीपल के वृक्ष में जरूर अर्पित करें। इसके अलावा आप दिया जलाने के साथ ही कुछ देर वहां बैठकर शनि चालीसा का पाठ भी करें। हनुमान चालीसा का पाठ करने से कहा जाता है कि हर तरह के रोगों से मुक्ति मिल जाती है।
तो दोस्तों, आज के दिन अगर आप, यानी कि Guru Purnima के दिन अगर आप कुछ विशेष उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन में जो भी दुख हैं उनमें बहुत ज़्यादा कमी आ सकती है। तो इस बार की Guru Purnima बहुत ही खास होने वाली है। उम्मीद करती हूँ मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। इसके साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।